Hello friends, welcome to wifistudy changing the way of learning. सभी का हार्दिक अभिनंदन है wifistudy education YouTube channel पर। मित्रों, कैसे हो सब लोग आप? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे, बढ़िया कुशल से होंगे, बढ़िया आप लोगों की पढ़ाई चल रही होगी और बढ़िया है। घर पे रह के आप कुछ तो कुछ न कुछ न कुछ तो कर रहे हो, तो बढ़िया है, बेहतरीन तरीके से आप पढ़ाई कर रहे हो, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है आपको, घर में रह के सेफ हो और इस महामारी का सामना आप लोग सब मिलके कर रहे हैं। अपन बात कर रहे थे <clears throat> जातियों की, जातियों की अपन चर्चाएं कर रहे थे और जातियों में पिछली कक्षा में अपन ने भीलों की बात की, भील। आज उसी क्रम में अपन आगे बढ़ेंगे। तो आज भीलों के पिछली कक्षा में अपन ने सामाजिक व्यवस्था पढ़ ली थी, आज इसी क्रम में भीलों के व्यवहार और सद्भाव की बात करेंगे। भीलों का सद्भाव व व्यवहार, इस टॉपिक के बारे में अपन चर्चा करेंगे। भीलों का सद्भाव और व्यवहार, इसके बारे में बात करें तो पहली बात तो याद रखना है, भील शपथ के पक्के होते हैं। भील जाति के लोग जो हैं ये शपथ के पक्के होते हैं, पहली बात। दूसरी बात मैं बात करूं तो ये केसरिया नाथ के ऊपर, केसरिया नाथ आपने सुना होगा, केसरिया नाथ ऋषभ देव जी जिनको बोलते हैं, ऋषभ देव जी। तो याद रखना है ये लोग केसरिया नाथ के ऊपर चढ़ी, केसरिया नाथ के ऊपर चढ़ी जो शराब होती है, शराब को पीकर झूठ नहीं बोलते हैं, ये याद रखना है। तो भील लोग केसरिया नाथ जो ऋषभ देव जी हैं उनके ऊपर जो शराब चढ़ती है उसको पीकर ये कभी झूठ नहीं बोलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और मेवाड़ के राज चिन्ह में अगली विशेषता है, मेवाड़ के राज चिन्ह में, मेवाड़ के राज चिन्ह में इनका दूसरा स्थान है।
दूसरा स्थान है, याद रखना है। महाराणा प्रताप का अकबर के विरुद्ध इन्होंने साथ दिया था, तो इसीलिए इनके मेवाड़ के राज चिन्ह में इनको सेकंड स्थान दिया गया है, याद रखना है। भील लोगों के सहयोग से ही है ना युद्ध की रणनीति उनने बनाई थी। गोरिल्ला युद्ध जो महाराणा प्रताप जी ने लड़ा वो इसी का परिणाम था, भीलों के सहयोग से ये संपन्न हुआ था, याद रखना है। और भीलों का रणघोष, भीलों का जो रणघोष है तो ये फायरे फायरे है, फायरे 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 करते हुए ये युद्ध के मैदान की ओर बढ़ते हैं, ये इनका रणघोष है, याद रखना है आपको। और जो भील होते हैं जो किसी यात्री का मार्गदर्शन करें, यात्री का अगर कोई भील मार्गदर्शन करता है, मार्गदर्शन करता है किसी भी राहगीर का, अगर कोई भील मार्गदर्शन करता है तो उसको ये उसकी भाषा में क्या बोलते हैं? बोलावा कहते हैं, बोलावा, बोलावा, बोलावा बोलते हैं, बोलावा। यानी कि जो भील किसी यात्री का मार्गदर्शन करता है तो उस भील को ये बोलावा कहते हैं, अर्थात मार्गदर्शन करने वाले भील को ये क्या बोलते हैं? बोलावा कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? क्लियर है। और अगर कोई भील सैनिक के घोड़े को मारता है, सैनिक के घोड़े को मारने वाला भील, मारने वाला, सैनिक के घोड़े को मारने वाला भील क्या कहलाता है? पाखरिया कहलाता है, पाखरिया। सैनिक के घोड़े को मारने वाला भील क्या कहलाता है? पाखरिया कहलाता है। ये आपको ध्यान रखना है। ये पूछ सकता है कि अगर कोई भील सैनिक के घोड़े को वीरता से अगर मार देता है तो उस भील को क्या कहते हैं? पाखरिया। और पाड़ा, पाड़ा शब्द सुनकर भील प्रसन्न होता है। पाड़ा शब्द सुनकर भील क्या होते हैं? भील प्रसन्न होते हैं। याद रखना है, पाड़ा शब्द सुनकर भील क्या होते हैं? प्रसन्न होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। पाड़ा शब्द सुनकर ये प्रसन्न होते हैं। पाड़े का तात्पर्य होता है, इसका तात्पर्य होता है वीर। पाड़े का तात्पर्य क्या होता है? वीर। इनको वीर सुनना और सासी सुनना बड़ा इनको प्रसन्नता देता है। तो पाड़ा सुनकर क्या होता है? ये बड़े प्रसन्न होते हैं, आपको याद रखना है। और एक शब्द और है जिसको बोलते हैं कांडी।
कांडी को ये गाली मानते हैं। कांडी को क्या मानते हैं? गाली मानते हैं। कांडी को ये गाली मानते हैं और इससे ये भील क्या होते हैं? कांडी सुनकर ये क्रोध में आ जाते हैं। भील किस में आ जाएगा? क्रोध में आ जाएगा। तो जैसे आपने कांडी बोल दिया तो इसका मतलब आपने भील को गाली निकाल दी और वो इसको सुनकर क्रोधित हो जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? बाकी अगली इसकी बात करें मेरे मित्रों तो भीलों की धार्मिक व्यवस्था, भीलों की धार्मिक व्यवस्था, भीलों की धार्मिक व्यवस्था। तो भीलों की धार्मिक व्यवस्था की मैं बात करूं तो पहली बात तो ये कर्मकांड में विश्वास करते हैं। कर्मकांड में क्या करते हैं? विश्वास करते हैं। कर्मकांड में विश्वास करने वाले होते हैं, याद रखना है। ये भी हमारी तरह मुर्दों को क्या करते हैं? जलाते हैं। मरने के बाद लोगों को क्या करते हैं? जलाते हैं, याद रखना है आपको। और होली का इनका विशेष त्योहार होता है। होली विशेष पर्व होता है, विशेष पर्व, भीलों का होली विशेष पर्व होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये जादू टोने में विश्वास करते हैं। जादू टोने में क्या करते हैं? विश्वास करते हैं। जादू टोने में ये विश्वास करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? अब इनका भीलों की अर्थव्यवस्था, क्या ये काम करते हैं, भीलों की अर्थव्यवस्था कैसी है मित्रों? तो भीलों की अर्थव्यवस्था की बात करूं तो लगभग 86% जो भील होते हैं वो कृषि कार्य करते हैं। भील कौन सा कार्य करते हैं? कृषि कार्य करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। लगभग 10% जो भील होते हैं ये मजदूरी करते हैं, 10% मजदूरी करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और लगभग 4% भील जो हैं ये शिकार से अपना जीवन यापन करते हैं, आज भी शिकार से जीवन यापन करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? अब भील जो कृषि करते हैं, भीलों के द्वारा की जाने वाली जो कृषि होती है उसे क्या कहते हैं? तो याद रखना, भील ये कैसी कृषि करते हैं? झूमिंग या स्थानांतरित कृषि करते हैं। झूमिंग कृषि या स्थानांतरित कृषि करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और भीलों के द्वारा की जाने वाली जो स्थानांतरित कृषि है उसको मेरे मित्रों क्या बोलते हैं? उसको चिमाता बोलते हैं।
चिमाता कृषि बोलते हैं, याद रखना है। तो ये स्थानांतरित कृषि करते हैं जिसको क्या बोलते हैं? चिमाता। कहीं कहीं इसी कृषि को ये लोग वालरा के नाम से भी जानते हैं। वैसे वालरा कृषि ग्रासिया लोग करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया होगा पूरा। ग्रासियों के द्वारा वालरा कृषि की जाती है, ये आपको याद रखना है। तो ये भील संप्रदाय का पूरा पार्ट अपन ने किया। अगली जनजाति की अपन बात करेंगे गरासिया, गरासिया जाति। अब गरासिया राजस्थान में सबसे ज्यादा ये कौन से भाग में है? दक्षिणी भाग में है, और दक्षिणी भाग में भी विशेषकर ये सिरोही में है। गरासिया राजस्थान के सबसे ज्यादा कौन से जिले में है? राजस्थान के ये सिरोही जिले में है, ये आपको ध्यान रखना है। सिरोही में सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे, ये आपको याद रखना है। गरासिया राजस्थान में फर्स्ट जाति मीणा, सेकंड जाति आपकी भील है और थर्ड जाति आपकी गरासिया है। थर्ड जाति कौन सी आपकी? गरासिया, ये आपको ध्यान रखना है। ये क्रमबद्ध मैंने जातियां बता दी है, आपको याद रखना है। और गरासियों का जो घर होता है, गरासियों का जो घर होता है उस घर को ये क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं घेर। घर घेर कहलाता है। गरासियों का जो घर होता है उसको ये क्या बोलते हैं? घेर कहलाता है। और गरासियों का जो मुखिया होता है, गरासिया जाति का जो मुखिया होता है उस मुखिया को ये सहलोत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सहलोत बोलते हैं, याद रखना है। और मरने के बाद बनाए गए स्मारक को ये हुरे कहते हैं। जो स्मारक होता है, स्मारक, और स्मारक कब? मृत्यु के बाद जो बनता है, मृत्यु के बाद। गरासिया लोग मृत्यु के बाद में जो स्मारक बनाते हैं उस स्मारक को ये हुरे बोलते हैं। हुरे, स्मारक को क्या बोलते हैं? हुरे बोलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और ये गरासिया जो शब्द होता है, गरासिया शब्द का तात्पर्य क्या है? गरासिया शब्द का तात्पर्य होता है मेरे मित्रों समूह। गरासिया शब्द का मतलब क्या होता है? समूह। तो ये समूह में रहना पसंद करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो गरासिया जो वर्ड होता है ये समूह होता है, ये समूह में रहना पसंद करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है ये। इनमें क्या होता है, घर जो बनाए जाते हैं आमने सामने बनाए जाते हैं, बीच में जैसे ये रोड हो गई, छोटा सा एक रास्ता बना लिया और इस प्रकार से ये आमने सामने घर बनाते हैं। इस प्रकार से अपने समूह में या आमने सामने क्या बनाते हैं, घर बनाते हैं। ये समूह में रहना पसंद करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? क्लियर है। अब ये जो घर बनाते हैं ये लकड़ी का, ऐसे घास फूस का झोपड़ी टाइप का बनाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है मित्रों। और ये क्या करते हैं, जो इनका जो घर होता है उसमें एक अतिथि गृह बनाते हैं जिसको बोलते हैं मांड। मांड क्या होता है? मांड, मांड इनका अतिथि गृह होता है। अतिथि गृह, जो इनके अतिथि आते हैं उनको ये किसमें विश्राम करवाते हैं? मांड में। तो मांड क्या है? अतिथि गृह। ग्रासियों का जो अतिथि गृह होता है उसे क्या बोलते हैं? मांड बोलते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? और ग्रासियों की एक वर्ड और है, होलेरू। होलेरू ये ग्रासियों की एक संस्था है। संस्था का नाम, ये खुद की एक संस्था है। प्रत्येक घर से एक सदस्य इसका सदस्य होता है। प्रत्येक घर से एक सदस्य इस संस्था का क्या होता है? सदस्य होता है। ये संस्था इनके देखरेख, इनके विकास और इनके आपसी झगड़े फसाद उनको निपटाने के लिए काम ली जाती है। तो होलेरू इनकी एक संस्था का नाम है और प्रत्येक समूह में से, यानी कि जो इनके घर होते हैं उनमें से एक व्यक्ति को इसका सदस्य बनाया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? चलो आगे। तो याद रखना है, ग्रासिया राजस्थान के दक्षिणी भाग में विशेषकर ये सिरोही में है। तीसरी राजस्थान की सबसे बड़ी जाति है और आदिम जाति। घर इनका घेर कहलाता है और मुखिया इनका सैलोत कहलाता है। मृत्यु के बाद में जो स्मारक बनता है उसे हुरे कहते हैं। ग्रासियों का मतलब समूह, ये समूह में रहना पसंद करते हैं। अपने घर में जो अतिथि गृह बनाते हैं उसको अपन ये मांड बोलते हैं और इनके द्वारा एक संस्था बनाई गई है उसको हेलेरू बोलते हैं। ये प्रत्येक घर का सदस्य इसका क्या होता है? सदस्य होता है। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? अब एक इनका विशेष चीज क्या है? मनखारो मेलो। मन खारो मेलो, ये इनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, मनखारो मेलो। मनखारो मेलो क्या है ये अब ये पूछ लेता है कई बार एग्जाम में, मनखारो मेले का संबंध किससे है? तो ये ग्रासिया जाति से है, ये आपको ध्यान रखना है। तो मनखारो मेलो क्या होता है? चैत्र शुक्ल तृतीया को, चैत्र शुक्ला तृतीया को, यानी कि मैं बोल दूं गणगौर, गणगौर को, चैत्र शुक्ल तृतीया को इनका विशाल मेला लगता है, मेला लगता है, जिसे ये किस नाम से जानते हैं? मनखारो मेले के नाम से जानते हैं। ठीक है। दूसरा, मोर इनका आदर्श पक्षी है, आदर्श पक्षी है। मोर को ये अपना आदर्श पक्षी मानते हैं। तो ये मनखारो मेलो कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि मनखारो मेलो का संबंध कौन सी जाति से है, तो याद रखना ये आपके गरासिया जाति से है। मोर इनका आदर्श पक्षी है, ये आपको ध्यान रखना है। और सफ़ेद कोई भी पशु हो, सफ़ेद कोई भी पशु हो, सफ़ेद पशु को ये गरासिया पवित्र पशु मानते हैं। चाहे वो आपका कोई कबूतर हो, चाहे बुगला हो, चाहे गाय हो, उसको ये क्या मानते हैं? अपना पवित्र पशु मानता है सफ़ेद को, याद रखना है। और जो ये वाद्य यंत्र बजाते हैं, गरासिया जाति के लोग जो वाद्य यंत्र बजाते हैं, उसमें एक तो इम्पोर्टेंट है बांसुरी, ये बांसुरी बजाते हैं, नंगाड़ा बजाते हैं और अलगोजा, ये वाद्य यंत्र बजाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो मनखारो मेलो है ये आबू में भरता है। कहाँ भरता है? सिरोही आबू में। ये भी आपके मन में आ रहा होगा क्योंकि यार ये सिरोही में है तो सिरोही में ही भरता है, ये सिरोही आबू में, माउंट आबू में। मनखारो मेलो कहाँ भरता है? सिरोही माउंट आबू में भरता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है। इसमें क्या होता है, ये शिव पार्वती का एक उत्सव मनाते हैं और इसमें गैर व ईसर के रूप में शिव और पार्वती का ये विशाल उत्सव मनाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और नक्की जो झील है इसकी किदवंती है, नक्की झील को गरासिया जाति पवित्र झील मानती है, ये आपको ध्यान रखना है। इसको क्या मानती है ये? पवित्र झील। ये कई बार परीक्षा में आता है, गरासिया जाति की पवित्र झील कौन सी है, तो गरासिया जाति की पवित्र झील है नक्की झील, ये आपको ध्यान रखना है। इसमें क्या करते हैं ये, जैसे अपन गंगा में अस्थियों का विसर्जन करते हैं, वैसे ये पूर्वजों की, जो इनके जो मरते हैं पूर्वजों की अस्थियों का विसर्जन करते हैं। जो कोई मर जाता है उनकी अस्थियों का ये क्या करते हैं, इसमें विसर्जन करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। पूर्वजों की अस्थियों का क्या करते हैं, विसर्जन करते हैं, ये आपको याद रखना है। क्लियर है।
अब इनकी एक खास बात क्या है, गरासियों के, गरासिया जो जाति है, गरासिया, ये गरासियों की अगर मैं छोटा सा इनका वर्गीकरण कर दूं तो ये दो प्रकार के होते हैं। कैसे दो प्रकार के होते हैं कि एक तो होता है भील गरासिया और एक होता है गमेती गरासिया। अंतर क्या है साहब दोनों में? भील गरासिया और गमेती गरासिया में क्या अंतर है? तो गरासिया पुरुष, जैसे ये गरासिया पुरुष है और ये भील स्त्री है। अगर कोई गरासिया पुरुष भील स्त्री से क्या करे, विवाह कर लेता है, विवाह कर लेता है तो उसको भील गरासिया कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इधर भी ये भील पुरुष है और ये गरासिया स्त्री है, ये गरासिया स्त्री है। तो अगर कोई भील गरासिया स्त्री से विवाह कर लेता है तो उसको गमेती गरासिया कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो भील गरासिया और गमेती गरासियों में यही अंतर है। अगर कोई गरासिया पुरुष भील स्त्री से विवाह करता है तो भील गरासिया, और यदि गमेती गरासिया में भील पुरुष गरासिया स्त्री से विवाह करता है तो उसको गमेती गरासिया के नाम से जानते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें विवाह देखते हैं कौन कौन से विवाह के प्रकार। गरासियों में विवाह के प्रकार, गरासियों में विवाह के प्रकार, गरासियों में विवाह के प्रकार की अगर मैं बात करूं तो विवाह के प्रकारों की अपन बात करें तो जैसे मोर बंदिया। अब आपसे क्वेश्चन पूछे कि मोर बंदिया विवाह किस जाति में प्रचलित है, मोर बंदिया विवाह किस जाति में प्रचलित है, यह आपको ध्यान रखना है। तो मित्रों मोर बंदिया विवाह जो है आप ये गरासिया जनजाति में प्रचलित है और इसे ये हिंदुओं को इस ये जो मोरबंदिया विवाह है ना, ये आपके हिंदुओं के ब्रह्म विवाह के अनुरूप है, ये ध्यान रखना है। यानी कि ये विवाह ब्रह्म विवाह के अनुरूप है, ब्रह्म विवाह के अनुरूप है, ब्रह्म विवाह के क्या है? अनुरूप है। याद रखना है, ये ब्रह्म विवाह के क्या है? अनुरूप है मित्रों। और एक आपका दूसरा है पहरावणा विवाह। पहरावणा विवाह, इसमें क्या होता है? नाम मात्र के फेरे होते हैं, नाम मात्र के फेरे, बस नॉर्मल नाम मात्र के फेरे होते हैं, पत्नी को घर ले जाते हैं सीधे, इसमें फॉर्मेलिटियां ज्यादा नहीं होती हैं। एक है तानना विवाह। तानना विवाह, तानना जो विवाह है इसमें क्या होता है? वर पक्ष वधु पक्ष को कन्या का मूल्य देता है। वर पक्ष वधु पक्ष को, वधु पक्ष को कन्या का मूल्य देता है। वर पक्ष वधु पक्ष को क्या देता है? कन्या का मूल्य देता है। ये तानना विवाह होता है, यह आपको ध्यान रखना है। और धार्मिक जीवन की चर्चा करें गरासिया जाति की, धार्मिक जीवन, इनका धार्मिक जीवन कैसा है बेटा? ये टर्म पूछी जाती है पटवारी में, पुलिस में, ये पूछ ले, समझ में है ना। तो ये धार्मिक जीवन में ये शिव और भैरू को मानते हैं, शिव और भैरू जी की पूजा करते हैं, भैरू बाबा की। शिव और भैरू की ये क्या करते हैं? पूजा करते हैं, उनको मानते हैं। और ये तगड़े अंधविश्वासी होते हैं, खूब विश्वास करते हैं, अंधविश्वासी होते हैं। और होली और गणगौर, होली और गणगौर इनका विशेष त्योहार होता है। होली और गणगौर क्या होता है? इनका विशेष त्योहार होता है, ये आपको ध्यान रखना है। विशेष त्योहार होता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? अब इनके प्रशासन की व्यवस्था बताऊं मैं आपको, ग्रासियों का प्रशासन। तो ग्रासियों के प्रशासन की अगर मैं बात करूं तो इनकी स्वयं की पंचायत होती है। इनकी स्वयं की क्या होती है? पंचायत होती है, याद रखना है। खुद की पंचायत होती है इनकी, खुद पंचायत गठित करते हैं। और इस पंचायत में इसमें कौन होता है? इसमें बड़े बूढ़े लोग होते हैं, बूढ़े लोगों को शामिल करते हैं, बूढ़े ग्रासिया शामिल होते हैं, जो अनुभवी आदमी हो। ग्रासिया क्या होते हैं? शामिल होते हैं। बूढ़े लोग इसमें क्या होते हैं? शामिल होते हैं, यह आपको ध्यान रखना है। और पंचायत का जो मुखिया होता है, पंचायत का जो मुखिया, जो जिसको चीफ बोलते हैं, उस मुखिया को ये क्या बोलते हैं? सहलोत बोलते हैं। पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? सहलोत कहलाता है। यह आपको ध्यान रखना है। पूछ ले कि ग्रासियों की जो पंचायत होती है उसका मुखिया किस नाम से जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? और ये क्या करते हैं, इनके व्यवसाय की बात करूं तो ये कृषि का कार्य भी करते हैं और इनकी कृषि को वालरा कहते हैं। क्या कहते हैं? वालरा। और साथ में पशुपालन का कार्य भी करते हैं, पशुपालन का कार्य भी करते हैं। तो इनकी जो कृषि है उसको क्या बोलते हैं? वालरा। याद रखना है, भीलों की ग्रासियों के द्वारा की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है? वालरा। भीलों के द्वारा की जाने वाली कृषि को क्या बोलते हैं? चिमाता। तो याद रखना है, ये विवाह के इनके ये प्रकार हैं और इस प्रकार से इनका धार्मिक जीवन है, ये इनका प्रशासन है, ये व्यवसाय है। तो मित्रों ये चीज़ें आपको सारी की सारी समझ में आई होंगी और इससे आगे का पार्ट अपन कल की कक्षा में पूरा करेंगे। तब तक के लिए आपकी जो पढ़ाई है उसको सुचारू रखो। आप सभी का दिन बढ़िया रहे। Wish you all the best. Bye बच्चों, पढ़ते रहो, निहाल हो जाओगे, धीरे धीरे बेड़ा पार हो जाएगा आपका।